जब लोग यहाँ पे पथभ्रष्ट हो गए थे, यज करने लोगों ने प्रारंभ जो शुरू किए थे पहले वो बंद कर दिए थे, उसके बाद में यहाँ बड़े बड़े अकाल पड़े थे। एक बड़ा ही भयंकर अकाल का वर्णन आता है, किसके में आता है? जो आप आपका ये हेमचंद्र विक्रमादित्य जी जो थे, हेमू जिनका नाम था, उस समय इतना भयंकर अकाल पड़ा था दोस्तों कि मनुष्य मनुष्य को खा रहा था।
ऋषि दयानंद के सपनों को पूरा करके दिखाएंगे, पूरा करके दिखाएंगे। हम सब मिलकर राष्ट्र को पुनः आर्यवर्त बनाएंगे, आर्यवर्त बनाएंगे। बन जाओ सब श्रेष्ठ तुम, अब रहे ना कोई अनार्य। जय आर्य जय आर्य जय आर्य जय आर्य।
नमस्ते मित्रों, जय श्री राम, जय राम। एक प्रश्न का जवाब मैं आपको देना चाहूँगा। खासतौर से आपको भी ऐसी दुविधा में ऐसे प्रश्न का सामना करना पड़ता होगा। देखिए दोस्तों, जब आप शाकाहार की बात करते हैं तो कोई व्यक्ति आपको समाज में ऐसा मिलता है, खास तौर से मान लीजिए कोई मांसाहारी है, इस तरीके का जो मैं सवाल बोलने वाला हूँ, ये क्या तो कोई मांसाहारी बात करेगा या फिर कोई ऐसा व्यक्ति बात करेगा जो कि आत्मविश्वास की उसके अंदर कमी है और अपनी संस्कृति के प्रति, वेदों के प्रति, अपने ऋषि मुनियों के प्रति श्रद्धा नहीं है, या फिर उसे सच्चा इतिहास मालूम नहीं है, इस प्रकृति का रहस्य सही से मालूम नहीं है, वही ऐसी बात करेगा। प्रश्न क्या है, यदि आप किसी ऐसे स्थान पर चले जाएं जहां पर कुछ भी ना हो तो भी क्या आप अपने आप को बचाने के लिए मांस नहीं खाएंगे? या फिर कोई भयंकर अकाल पड़ जाए, कुछ भी ना हो, तब भी क्या आप अपने आप को बचाने के लिए मांस नहीं खाएंगे? पहले सवाल का जवाब देता हूं कि यदि हम किसी ऐसे स्थान पर पहुंच जाए जहां पर कुछ भी नहीं हो, क्या हम वहां पर तब भी मांस ना खाएं? पहली बात तो मनुष्य ईश्वर की सर्वश्रेष्ठ रचना है। हम जो भी कार्य करते हैं बुद्धिमत्ता पूर्वक करते हैं। यदि कोई बुद्धिमत्ता पूर्वक कार्य नहीं करता है तो उसे मनुष्य कहलाने का कोई हक नहीं। मुझे मान लीजिए रेगिस्तान में जाना है या फिर किसी ऐसे इलाके में जाना है जहाँ पर कि मांस मीट है और कुछ है नहीं, तो मैं अपनी उस समय तक की व्यवस्था करके जाऊंगा, उसके जिम्मेदार मैं होऊंगा, क्योंकि यदि मैं गलत कार्य करता हूं तो ईश्वर मुझे दंड देगा ही देगा। यदि मैं कहीं पर जाता हूं महीने दो महीने के लिए तो मुझे वो जो है अपनी व्यवस्था करके जानी होगी। इसी बात पे मैं आपको एक चीज़ और बताता हूँ। उस समय मेरी आयु लगभग चौदह या पंद्रह वर्ष की थी, गांव में मैं रहता था। तो एक बार मुझे एक युवक मिला जो कि आ रहा था, तो काफ़ी चिंतित था। तो मैं ऐसे उससे बात करने लग गया कि भाई क्या हुआ, क्यों इतना चिंता में लग रहा है? तो उसने बताया कि उसके पिताजी को ना टीबी है और डॉक्टर ने कहा है कि यदि वो उसको मुर्गा खिला दे तो वो बच जाएगा।
तब वो बताने लगा कि भाई देख, यदि मैं अपने पिताजी को मुर्गा खिलाता हूँ, मेरे पिताजी बच जाते हैं, लेकिन मुर्गा खाने से उस मुर्गे का जो प्राण है, उसके अंदर जो जीवात्मा है, जो जो उसके अंदर है, उसकी हत्या होगी और वो अपराध दोबारा मतलब अगले जन्म में भुगतना पड़ेगा। उस लड़के के विचार थे। अब आती है उसके पिताजी की बात, तो उसने अपने पिताजी के बारे में बताया कि मेरे पिताजी भी खुद भी मुर्गा नहीं खाने को तैयार, मुर्गा नहीं खाएंगे, मृत्यु स्वीकार है। आखिर में उसके पिताजी मर गए, लेकिन उन्होंने मुर्गा नहीं खाया। यदि खाते तो क्या होता, उसके कर्म उसी तरीके से बनते और अगले जन्म में उसको उसी प्रकार का जो है, क्योंकि दंड का विधान तो दोस्तों है ही है। मुर्गा खाना, किसी जीव की हत्या करना, किसी जीव को मारना, भले ही आज की कानून व्यवस्था के हिसाब से दंड नहीं है, लेकिन ईश्वर की नज़र में दंड है, तो ईश्वर उसको सजा सजा देगा। अब आती है दूसरी बात। काफ़ी व्यक्ति कहते हैं कि भाई अकाल पड़ गया, त्रिकाल पड़ गया, ऐसे कुछ पड़ गया तो आप क्या करोगे, तब भी नहीं खाओगे क्या? तो मैंने क्या कहा, मनुष्य बुद्धिशाली प्राणी है, सर्वश्रेष्ठ रचना है। ईश्वर ने वेदों के द्वारा हमें हर वो चीज़ दी है जो कि हम इस सृष्टि को, इस संसार को, इस प्रकृति को लाभ पहुंचा सकें, या फिर आप चाहे तो नुकसान ही पहुंचा सकते हैं। वर्षा नहीं हो रही है तो वर्षा होगी, आप ध्यान रखिएगा। आप यदि हमारा पुराना इतिहास पढ़ें तो कभी भी अकाल नहीं पड़ता था, और यदि पड़ता भी था तो उस समय गोवंश की संख्या इतनी अधिक थी कि दूध से सबका गुजारा चल जाया करता था। वर्षा करवानी, वर्षा को रोकना, दोनों ही विज्ञान ईश्वर ने हमारे को वेदों के माध्यम से दिए हैं। यज्ञ के माध्यम से आप बरसात करवा भी सकते हैं और बरसात को रोक भी सकते हैं यज्ञ के माध्यम से, ध्यान रहे। और जिस राष्ट्र के अंदर, जिस देश के अंदर जीवों की हत्या नहीं होती, नियमित रूप से रोज सुबह और शाम दोनों समय वहाँ की जनता यज्ञ करती है, वहाँ का राजा यज्ञ करता है, बड़े-बड़े यज्ञों का आयोजन करवाया जाता है, तो उस राष्ट्र के अंदर कभी भी भुखमरी आ नहीं सकती, उस राष्ट्र के अंदर कभी भी महामारी आ नहीं सकती। ऐसा कभी होगा ही नहीं कि वहाँ पे अकाल पड़े। यदि आप बड़े-बड़े अकालों की बात करें तो आप जान पाएंगे कि इस देश के अंदर जब मुगल आए थे, जब मांसाहारी आए थे, जब यहाँ पर मांस मीट का प्रचलन चालू हो गया था, जब लोग यहाँ पे पथभ्रष्ट हो गए थे, यज्ञ करने लोगों ने प्रारंभ जो शुरू किए थे पहले वो बंद कर दिए थे, उसके बाद में यहाँ बड़े-बड़े अकाल पड़े थे। एक बड़ा ही भयंकर अकाल का वर्णन आता है, किसके में आता है, जो आप आपका ये हेमचंद्र विक्रमादित्य जी जो थे, हेमू जिनका नाम था, उस समय इतना भयंकर अकाल पड़ा था दोस्तों कि मनुष्य मनुष्य को खा रहा था। क्यों? क्योंकि उस समय तक सब कुछ लोप हो चुका था। और आज भी कौन सा कोई कुछ करता है, आज भी आप अलग-अलग राज्यों में देखते होंगे बरसात नहीं हो रही है, सूखा पड़ गया है। और ये समस्या वर्तमान में जो देखी जाए तो भविष्य में ये चीज़ें बढ़ेंगी।
तो यदि हम ये कार्य नहीं करते तो गलती हमारी है। अकाल पड़ा है, कुछ भी हुआ है तो वो हम, हमारी लापरवाही, हमारी कमी के कारण हुआ है, उसका दोष हम जीव जंतुओं को नहीं दे सकते। आप ये नहीं कह सकते अकाल पड़ गया चलो इनको मारे खा लो। अरे कौन सा यही जीवन बचा है क्या? मृत्यु तो होगी, हो जाएगी, इससे पहले अनेकों जन्म हो चुके हैं और आगे अनेकों जन्म होंगे। भविष्य की अब इसका समाधान जो है मैंने आपको बताया, यज। यदि यहाँ का राजा, यहाँ के अब राजा वाजा तो खैर रहे नहीं, अब जो यहाँ के अपने प्रधानमंत्री जी हैं, फिर जो नेतागण हैं, वो यदि अपने घरों में यज्ञ करें और यज्ञ का आयोजन करवाएं तो ये राष्ट्र बच सकता है, तो जनता भी करेगी, क्योंकि जैसा राजा वैसी प्रजा। मोदी जी खादी का प्रचार करते हैं, खादी वस्त्र पहनते हैं, तो उसके कारण खादी के वस्त्रों की जो है डिमांड बढ़ी है, उनकी मांग बढ़ी है। तो इसी प्रकार से यदि इस देश के नेता वास्तव में भला चाहते हैं तो ऐसा करें। और एक चीज़ और मुझे याद आई, इस समय आप जितनी भी योजनाएं देखते हैं सरकार की, किसी भी योजना के अंदर आप बॉर्डर पीपल को नहीं पाएंगे, जो पेड़ पौधे लगाने की योजनाएं हैं नहीं मिलेंगी। वो पहले थी, अब नहीं मिलेंगी, क्योंकि अब वो सांप्रदायिक घोषित किए जा चुके हैं दोनों पेड़, जो कि हमारी प्रकृति को बचा सकते हैं। कितनी अजीब बात है ना, हमारा देश ये जो है कितना मतलब कि ये लगा लीजिए कि नरक से भी नरक बनता जा रहा है। यहाँ पर जो चीज़ प्रकृति के लिए फ़ायदेमंद है उसको सांप्रदायिक बना दिया जाता है, उसको हिंदुओं के साथ में जोड़कर कांटा मार दिया जाता है। दोस्तों, रोग वास्तव में असाध्य है और बुद्धिहीनों की हमारे राष्ट्र के अंदर कमी नहीं है। कुछ भी बोलने से पहले विचार नहीं करते हैं। मैंने, मैं हमेशा एक बात कहता हूँ, आप शांतित आप ईश्वर का ध्यान कीजिए। कोई भी आपके मन में सवाल है आप उसके बारे में सोचिए, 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 हर तरीके से सोचिए, बुरे से बुरा सोचिए, अच्छे से अच्छा सोचिए, फिर निर्णय कीजिए आखिरकार ये सवाल जो मैंने लिया इसका उत्तर क्या ये हो सकता है। उसमें शंका हो विद्वानों से पूछिए, जो वेदों के विद्वान हैं। वेद मैंने भी नहीं पढ़े हैं, लेकिन मेरे पास में वेद हैं। यदि कोई वेदों के अंदर गलत चीज़ निकालता तो मैं निकाल के दिखा सकता हूँ, ये देख कहाँ है इसमें गलत दिखा। या फिर आप वेदों के विद्वानों से संपर्क कीजिए। मैं आपको दो विद्वानों के द्वारा नाम बता देता हूँ, एक तो है अपने आचार्य सत्यजीत जी और एक है स्वामी विवेकानंद परिवार जनक जी। दो बताए हैं, इन दोनों के मैंने यूट्यूब चैनल का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा और आप जो हैं उनका चेहरा देख लीजिए, उनका नाम देख लीजिए और उसको सर्च करके उनके व्याख्यान आदि सुना कीजिए। आपको योग और आपका वेदों के हिसाब से इतनी बढ़िया बढ़िया जानकारी मिलेगी कि आपका जीवन जो है ना सुधरता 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 जाएगा। और जो हमारे पौराणिक भाई हैं उनसे मैं कहूँगा कि भाई ये जलना बंद कर दो, बहुत बहुत मेहरबानी होगी आपकी, राग द्वेष बंद कर दो, ठीक है ना। कुछ नहीं रखा भाई इन जलने वलने में, इन चिढ़ने विड़ने में, इन अपना जो धुआं उठवाते रहते हो ना, कुछ ना रखा भाई इनमें। तो ठीक है दोस्तों, फिर नमस्ते, जय श्री राम, जय आर्यावर्त। फिर मिलता हूँ किसी नई वीडियो के साथ में।